नमस्कार स्वागत था आपका स्क्राइमन न्यूस में मैं हूँ आपके साथ कनिका सबसे पहले बात करते हैं जबलपूर की जबलपूर के पावला में गुंडा गर्दी की हैरान करने वाली तस्वीर इस सामने आई है यहां कुछ बदमाशों ने रेत निकालने के विवाद के चलते जमफर में आख लगा दी इतना ही नहीं दरजन से जादा बदमाशों ने रेत कारोबारियों में डर पैदा करने के लिए हवाई फाइरिंग भी की देरात हुई इस वारदात के बाद सुभा पुलिस ने मूके पर पहुँच कर जाच परताल की जिसमें उन्हें जले हुए डंफर और गोलियों के खोके मिले है जानकारी के मताबिक रेत निकालने के लिए गुंडा टेक्स देने की मांग की गई थी जब यह मांग पूरी नहीं हुई तो बदमाशों ने रेत पर वहन करने वाले डंफर में आग लगा दी इस मामले में पुलिस ने कईयों के खिलाफ मामला दर्श कर जाच शुरू कर दी है रवी इठापुर है रवी पटेल उसके पावला गाउं का उसके द्वारा थाने में अधर्श कराईगी कि उनके कुछ साथी आये उनने गाडियों में तोड़ पोड की और कुछ गाडियों को दो गाडियां जसमें जनी है पेटेल की कुपी लेके आये थे उससे आग लगा है और इनके द्वारा फाहर भी करना बताया वहाँ पर्फम द्रश्ट्या किसी के साथ मार पीट या किसी को छोट लगी हो ऐसी बात नहीं है किन्तु तोरफोर इनके गाड़ियों में वागेनी की बात पर पर्फम द्रश्ट्या सामने आई है इस पर जिसमें रवी पटेल क पर दर्ज की गई इसमें प्रेम पटेल को पुलिशन ने लिए और शिवा ठाकोर जो है ग्रामकुष्री का रहने वाला है इसके बुर्द मार्कीट और नंबी धाराओं के अपराद होने से इसके बुर्द जलाबदर पिछली बार किया गया था विदान्सवा चुनाव के समय पर बाद में इसका जो है कमिश्णर साब के कारले से इसका जिलाबदर केंचल हो गया था उन्हें इनके बुर्द सक्त दारों में कारवाई की जा रही है इन में से कुछ बदमास ऐसे हैं जिनके अपरादिक रिकार्ड हैं बेलकिटा थाने में उनके अपरादिक रिकार्ड के अधर पर भी सक्विदानी करवाई की जानी है